नमस्कार, मैं हूं रौनक। आप देखना शुरू कर चुके हैं Screenwala, यानी आप तो बढ़िया चीज देखना शुरू कर चुके हो, लेकिन मुझे ये क्या देखना पड़ रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने पटाखे बैन किए थे दिवाली पर, लेकिन देश भर में लोगों ने इस बैन के पिछवाड़े में ही रॉकेट डालकर जला दिया और पूरा इलाका धुआं धुआं कर दिया। चलो ये तो फिर भी हम लोग झेल लेंगे, लेकिन थिएटर में पटाखे? अरे भाई लोग थिएटर पिक्चर देखने जाते हैं, खतरों के खिलाड़ी का नॉमिनेशन भरने नहीं। जिनको रेफरेंस समझ नहीं आ रहा उनको बता दूं, महाराष्ट्र के एक थिएटर में टाइगर 3 के दौरान सलमान की एंट्री पर जमकर रॉकेट दागे गए। ऐसी आतिशबाजी हुई कि इतनी तो इंडिया के वर्ल्ड कप जीतने पर भी नहीं होगी। लेकिन भाई इंडिया जब वर्ल्ड कप जीतेगी तो आतिशबाजी स्टेडियम में होगी ही होगी। थिएटर के अंदर आतिशबाजी करके क्या करना चाहते हो, क्या दिखाना चाहते हो? लोगों को सॉल्टेड पॉपकॉर्न पसंद है, उनको रोस्टेड करने की जरूरत नहीं है। हद दर्जे की बेवकूफी है। खुद सलमान भाई को ट्वीट करके बोलना पड़ गया कि सेफ रहो। उम्मीद करते हैं कि उनके फैंस उनकी बात सुनेंगे और थिएटर में आतिशबाजी का सामान लेकर नहीं जाएंगे। और भाई ये कौन सा थिएटर है जहां पर सिक्योरिटी ने आतिशबाजी ले जाने दी? हम तो यहां चिंगम भी लेकर जाते हैं तो सिक्योरिटी वाले कहते हैं कि बाहर चबाकर थूक दो, अंदर अलाउ नहीं है। खैर हर थिएटर की अलग सिक्योरिटी होती है, लेकिन हर थिएटर की सिक्योरिटी मंडे के दिन काफी बिजी रही क्योंकि उनको बहुत सारे लोगों की तलाशी लेनी पड़ी। जी हाँ, मंडे के दिन सलमान खान की फिल्म ने रिकॉर्ड तोड़ कमाई की। जिस फिल्म ने दिवाली वाले दिन तिरालीस करोड़ रुपए कमा लिए थे, ये तो तय था कि दिवाली के बाद त्राहिमाम मचा देगी और टाइगर 3 ने यही किया। सलमान खान की फिल्म ने दूसरे दिन अट्ठावन करोड़ रुपए का बिजनेस किया। ये सलमान का अब तक का हाईएस्ट सिंगल डे कलेक्शन है और इस साल जवान और पठान के सिंगल डे कलेक्शन निकाल दो तो सबसे बड़ा कलेक्शन है। बेसिकली एक नॉन एसआर के मूवी ने एक ही दिन में 2023 में अट्ठावन करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। इसी के साथ फिल्म ने अपने दो दिन में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 101 करोड़ का शगुन कुल मिलाकर चढ़ा दिया। जो नॉर्थ इंडिया के मेजर मार्केट है जैसे दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, यहां पर फिल्म ने भयंकर कमाई करी है। इसी के साथ ही सलमान खान की 100 करोड़ क्लब में शामिल होने वाली सत्रहवीं पिक्चर है। 100 करोड़ के क्लब में इतनी फिल्में किसी भी और बॉलीवुड एक्टर के पास नहीं है। लेकिन देखो असल बात तो यह है कि सलमान, शाहरुख, आमिर, इन लोगों के लिए अब 100 करोड़ के कोई मायने नहीं रह गए क्योंकि इनसे एक्सपेक्टेशन बहुत हाई है। और शाहरुख ने तो भैया बहुत ऊंचे पैरामीटर सेट कर दिए हैं। उनकी पिछली दो फिल्में पांच पांच सौ करोड़ के पार गई हैं और फिलहाल सलमान खान की बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त वापसी भले हो गई हो, लेकिन उनकी ये फिल्म शाहरुख की फिल्मों के मुकाबले पिछड़ती नजर आ रही है। शाहरुख की फिल्म पठान ने अपने पहले दिन छप्पन करोड़ किए थे। जी हाँ, सलमान खान पहले दिन तिरालीस कर पाए हैं। ऐसे में दूसरे दिन उनकी फिल्म भले ही अट्ठावन करोड़ कमा ली हो, लेकिन पठान ने अपने दूसरे दिन अड़सठ करोड़ कमाए थे। अब भाई खुद तो बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन उनके फैंस को शाहरुख खान के फैंस के सामने बोलने के लिए और बेहतर नंबर्स चाहिए। लेकिन पहले दो दिन में ऐसा नहीं हो पाया है। कल फिल्म की ट्रेडिंग भी सोमवार की तरह नहीं रही और ऐसा माना जा रहा है कि कल के कलेक्शन मंडे से कम होंगे। अगर ऐसा होता है तो ये फिल्म 500 करोड़ बॉक्स ऑफिस का आंकड़ा शायद न छू पाए, क्योंकि आज है इंडिया न्यूजीलैंड का सेमीफाइनल, जिसकी वजह से बिजनेस डेफिनेटली अफेक्ट होगा। मेरे हिसाब से ये फिल्म साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ करोड़ के बीच बिजनेस कर पाएगी। आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताना। Screenwala सब्सक्राइब करके जाना, पिक्चर देखे या नहीं देखे, जो भी हो अपना रिएक्शन जरूर बताना। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को जरूर लाइक करना। Thank you for watching, जल्दी मिलते हैं, जय हिंद।